कोईट का जो आजाद वीजा होता है बहुत ज़्यादा इसमें पैसा कमाते हैं लोग तो मैं सोच रहा हूँ कि जितने भी लोग कोईट में आना चाहते हैं तो उनको वह सही ब्यानकारी मिले तो अगर आप लोग कोईट में एक आजाद वीजा पर आना चाहते हो आजाद बीजा क्या होता है और अगर हम आजाद बीजा पर आती है तो हम महीने में कितना कमाएंगे और हमको यहां पर वो टाइम कितना मिलेगा और यहां तक कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप लोग को छुटती मिलेगी कि नहीं मिलेगी काफी भाई लोग ऐसे थे जो बोल लेते भाई एक आजाद वीजा के बारे मीडियो बनाईए और हम आजाद वीजा पर आना चाहते हैं तो आजाद वीजा क्या होता है और उनको समझ नहीं आ रहा है और उनके काफी दोस्यार आज कोईट में जा रहे हैं बोलें कि हम गोई जा रहे हैं आजाद बीजा पर जा रहे हैं तो क्या डिफरेंस होता है आजाद बीजा में और जो बीजा होता है और क्या यानि कि आपको पुरा मैं क्लिर करने वाला हूँ जैसे कि कई तरिकित बीजा होता है यहां पर मैं आपको बताना चाहिता हूँ कि ब परबलम होती है तो चलिए बात करते हैं करके और उनको यहां तक कि कोई भी जाब अगर नहीं होती इंडिया में अगर वो लोग इंडिया में कोई जाब करती है जाना तो उनको क्या रहता हैं ना कि आर हम चारएं पांचार में पाईजा पासा है लेकिन आप लोग को जो रियल्टी है वो जानना पहुआ जरूरी होता है तो आज का जो हमारा टापिक है आजाद बीजा से रिलेटेद है यानि कि उसी की बात करने वाले हैं ना कि दूसरी बात करने वाले हैं जैसे कि काफी लोग ऐसे हैं जो जहां पे काम करते हैं यानि कि बहुत से लोग ऐसे हैं जो बाहर पे काम करते हैं आजाद कोई घर रहेगा उनके बीव बच्छे रहेंगे और घर में उनकी जैसे की गाड़े बगएरा हो गया और मा लेते हैं आपको हदिया बगएर रहते सकते हैं लेकिन काफी लोग ऐसे बोलते के यार हम तो आराद विजा पर बाहर काम कर रहे हैं हाँ भाई आराद विजा पर आप लोग आते हो तो इसमें कुछ प्रबलम भी होती है जैसे की अगर आप लोग बाहर काम कर रहे हो अगर यहां पर कोई चेकिन वगएरा आ जाती है तो आप आप लोग कोई मरजी है लेकिन काफि ऐसे लोग है जो कोईट में आजाब विजा पर बाहर पर काम करते हैं लेकिन पुलिस को पता चलता है कि भाई यहां पे 53 में लोग बाहर पर काम करते लेकिन अगर आप लोग को सिधर इंडीया भेदिया जाएगा आप लोग कोई बी रोक नहीं पाएगा वहाइगा किया यहां पर दीजा होता है यह कोई बंदां कंपण करते हैं और काम करते हैं देखेंगे का नाम क्या है फ़लाना फ़लान फ़लाना और और पोरा डेटल में लिखा रहता है पहले लिखा रहेगा आपकी ज है प्रणोड का का नाम कार्फ युछ रहे लिखा लेकिन अगर आपका नाम कुछ फरक हुआ यानि कि बहुत से लोग ऐसे हैं जो खादिम वीजा होते हैं वह कहीं पर काम कर सकते हैं कर नहीं सकते हैं लेकिन उनकी मरजी है अगर आप लोग पकड़े जाओगे ना आपको इंडिया डिपोर्ट करती जाएगा भई पैसा तो यह यहां पर है खादे मीज़ा बहुत से लोग ऐसे हैं जो काम करते हैं अलाग अलाग काटिगरी में काम करते हैं यानि कि बहुत से जहां पर काम करते हैं और अच्छा पैसा भी कमाती है वह आपको यह आपकी मरजी है बैराल मैं तो इतना कहना चाहते हूं अगर आप लोग यहा करते हैं जो आज़्वीजा का मक्ससर्थ था कि आप लोग को डौट पूरा क्याइर होगया होगा मैं आपको बतानना चाहरता हूं आज़ाइब ओनली कोई लिए ई हाउस टा'Me कर